So hey guys, HDFC Bank Millennia credit card वालों के लिए बहुत ही बड़ा गुड न्यूज निकल कर आ रहा है, क्योंकि मिलेनिया क्रेडिट कार्ड को फिर से रीलॉन्च किया गया है और इस बार जो कैशबैक का कॉन्सेप्ट है इसे टोटली चेंज कर दिया गया है। मतलब पहले जो आपको कैशबैक मिलता था उस हिसाब से इस बार वाले कैशबैक में आपको काफी ज्यादा बेनिफिट देखने को मिलेगा। इस वीडियो में लाइव प्रूफ के साथ बात करेंगे, सो प्लीज वीडियो को जरूर एक लाइक कर दीजिएगा। So let's get straight to the video. So चलिए मैं लाइव प्रूफ के साथ बात करूंगा। हमारे पास यहाँ पे पीडीएफ रिसीव हो चुका है, इसी पीडीएफ के जरिए आपको डिटेल में समझा देंगे। यहाँ बोला जा रहा है कि important update product features on your HDFC Millennia credit card with effect from 1 November 2021। मतलब जो नए कैशबैक्स आए हैं वो 1 नवंबर 2021 से लागू हो जाएंगे। चलिए पहले क्या मिलता था और अब क्या मिलेगा उसको यहाँ पे डिटेल में कवर करते हैं। पहले क्या था कि 5% का कैशबैक आपको स्मार्ट बाय और पेजैप में ट्रांजैक्शन करने को मिलता था। उसमें भी एक क्राइटेरिया कि मिनिमम ट्रांजैक्शन 2000 का होना चाहिए तभी जाके आपको कैशबैक मिलेगा, नहीं तो थोड़ा भी कम हुआ तो एक रुपया भी कैशबैक नहीं मिलता था। फिर क्या है कि उसमें भी एक और क्राइटेरिया कि मैक्सिमम आप एक कैलेंडर मंथ में 1000 रुपया का ही कैशबैक ले सकते हैं। इसमें भी क्राइटेरिया कि फर्स्ट 6 मंथ के लिए ही 1000 मिलेगा, उसके बाद फिर आपको 750 रुपया ही करके हर साल हर महीने यहाँ पे मिलेगा। लेकिन अब इसे टोटली चेंज कर दिया गया, पूरा कॉन्सेप्ट ही चेंज है। क्या है न्यू मिलेनिया फीचर्स में कि get 5% cashback on your favourite merchants Amazon, Book My Show, Cult Fit, Flipkart, Myntra, Sony Liv, Swiggy, Tata Cliq, Uber and Zomato. Clearly बोला जा रहा है कि इन सभी प्लेटफॉर्म में अगर आप मिलेनिया क्रेडिट कार्ड से ट्रांजैक्शन करेंगे तो अब आपको 5% का कैशबैक मिलेगा। कोई भी इसमें सबसे पहली बात कैपिंग नहीं है, कोई भी ट्रांजैक्शन का लिमिट नहीं है। मतलब आप एक रुपया भी करो फिर भी कैशबैक मिलेगा वाला हिसाब है। पहले क्या था कि आपको मिनिमम 2000 का ट्रांजैक्शन करना होता था तभी जाके कैशबैक मिलेगा, लेकिन अभी क्या है कोई भी ट्रांजैक्शन का लिमिट नहीं है। लेकिन कैशबैक में कैपिंग किया गया है, मैक्सिमम कैप पर साइकिल 1000 रखा है। मतलब एक बिल जो जनरेट होगा उस बिल में आप मैक्सिमम 1000 रुपया का ही एक बार में कैशबैक ग्रैब कर सकते हैं। तो जितना बार भी बिल जनरेट होगा मैक्सिमम 1000 करके कैशबैक मिलेगा। लेकिन इस बार कॉन्सेप्ट बहुत ही बेस्ट है। अमेजन में शॉपिंग कर लो इस कार्ड से, 5% कैशबैक मैक्सिमम 1000 मिल जाएगा, बेस्ट हो जाएगा। तो ये एक नया कॉन्सेप्ट देखने को मिला। दूसरा क्या चेंज हुआ है कि पहले क्या था कि ऑल ऑफलाइन ट्रांजैक्शन में आपको एक्सक्लूडिंग फ्यूल में और ऑफलाइन ईएमआई को एक्सक्लूड करके मैक्सिमम आपको 750 रुपीस का कैशबैक मिलता था, लेकिन उसमें भी मिनिमम ट्रांजैक्शन आपको 100 रुपीस का करना होता था। लेकिन अब क्या है कि मिनिमम ट्रांजैक्शन लिमिट को हटा दिया गया, मतलब अब कोई मिनिमम ट्रांजैक्शन नहीं रहेगा, कहीं भी ऑफलाइन जाके ट्रांजैक्शन करिए आपको 1% का कैशबैक मिलेगा। और इस बार जो है 750 कैपिंग को हटा के यहाँ पे 1000 रुपया कर दिया गया है, यानी कि 1000 और इंक्रीज हो गया है। तो पहले 1% के हिसाब से थोड़ा कम वैल्यू था, अब 1% के हिसाब से ज्यादा देखने को मिलेगा। तो यही कुछ यहाँ पे चेंजेस किए गए हैं। पहले यह भी था कि 2.5 परसेंट का कैशबैक आपको ऑनलाइन ट्रांजैक्शन में मिलता था, जिसमें मिनिमम दो हजार रुपया का ट्रांजैक्शन करना होता है और फिर आपको सेवन फिफ्टी मिलता था, लेकिन उसको अभी पांच परसेंट में क्लब कर दिया गया है। तो ये बहुत ही बेस्ट लगा मुझे। आप लोग कमेंट करके जरूर बताएं कि ये नया कॉन्सेप्ट मिलेनिया क्रेडिट कार्ड का कैसा लगा है। डेफिनेटली इन सारे प्लेटफॉर्म में तो लोग शॉपिंग करते ही हैं, अमेजोन हो गया, फ्लिपकार्ट है, मिंत्रा है, कहीं भी शॉपिंग करो पांच परसेंट कैशबैक मिल जाएगा, बहुत ही बेस्ट हो गया। अब यहाँ पे और भी चेंजेस है। पहले क्या था कि कैशबैक पॉइंट का जो वैलिडिटी था वो एक साल तक ही था, मतलब अगर आपको कोई कैशबैक मिला है, अगर आप उसे एक साल के अंदर रिडीम नहीं करेंगे तो वो लैप्स कर जाएगा, उसके बाद फिर वो आपको रिवार्ड नहीं मिलेगा। लेकिन अब उसे दो साल कर दिया गया है, यानी कि अब दो साल तक अगर आप रिडीम नहीं करते हैं तो कैशबैक लैप्स नहीं करेगा, दो साल के अंदर कभी भी आप अपने कैशबैक को रिडीम कर सकते हैं। अब यहाँ पे माइलस्टोन बेनिफिट को भी चेंज किया गया है। पहले क्या था कि अगर आप एक लाख का स्पेंड करते हैं कैलेंडर क्वार्टर में तो first year as a launch offer में आपको एक हजार का गिफ्ट वाउचर दिया जाता था, लेकिन अब यहाँ पे चेंज हो गया। अब क्या है कि एक हजार gift voucher on spend of one lakh in a calendar quarter now extend to every calendar quarter every year beyond first year as well. मतलब अब पूरे साल में हर आपको कैलेंडर क्वार्टर में अगर आप एक लाख रुपया स्पेंड करते हैं तो आपको एक हजार का वाउचर देखने को मिलेगा, जो कि पहले क्या था सिर्फ एक साल में फर्स्ट कैलेंडर क्वार्टर के लिए ही था, लेकिन अब ये आपको हर साल देखने को मिलेगा, जो कि बहुत ही बेस्ट किया गया है। जितने लोग एक लाख स्पेंड करेंगे डेफिनेटली आपको एक हजार का वाउचर मिल जाएगा, आपको मेल में यह भेजा जाता है। दूसरा चेंज क्या हुआ है कि रिवार्ड रिडीम्पशन को चेंज किया गया है। पहले क्या था कि पच्चीस सौ पॉइंट होने पे ही आपको रिवार्ड रिडीम का ऑप्शन मिलता था, लेकिन अब क्या है कि अगर आपके पास मात्र पांच सौ पॉइंट भी हो जाएगा, पांच सौ रिवार्ड पॉइंट भी हो जाएगा, तो अब आप उसे रिडीम यहाँ पे कर सकते हैं। तो बहुत ही बेस्ट है, पच्चीस सौ रिवार्ड पॉइंट करने का भी इंतजार नहीं करना। बहुत बार तो इसी चक्कर में लैप्स भी हो जाता था कि एक साल तक आपने अगर पच्चीस सौ नहीं किया तो जो भी बचा खुचा है वो भी लैप्स हो जाएगा, लेकिन अब तो रिवार्ड रिडीम करने का भी पांच सौ कर दिया और रिवार्ड का जो रहता है वो दो साल के लिए भी यहाँ पे कर दिया गया है। उसके बाद कुछ सेक्टर में यहाँ पे कोई भी चेंज नहीं है, जैसे कि वन परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेवर आपको मिलेगा, जिसमें आप टू फिफ्टी रुपीज पर साइकिल यहाँ पे ले सकते हैं। मिनिमम ट्रांजेक्शन आपको चार सौ का करना होगा और मैक्सिमम ट्रांजेक्शन पांच हजार का करना होगा। एयरपोर्ट का जो लाउंज एक्सेस है उसमें भी कोई चेंज नहीं है। कॉम्प्लीमेंट्री डोमेस्टिक लाउंज एक्सेस आपको आठ पर ईयर देखने को मिलेगा और चार्जेस में भी कोई चेंज नहीं है। आपको एक हज़ार प्लस एप्लीकेबल जीएसटी जो कि हर साल आपको इस कार्ड का चार्ज देना है वो आपको यहाँ पे देना ही पड़ेगा। तो ये तीन चीज में कोई चेंज नहीं है, लेकिन ऊपर में जो कैशबैक सेक्शन का चेंज किया गया है बहुत ही बेस्ट मुझे लगा। सबसे बेस्ट तो अमेजन फ्लिपकार्ट वाला है कि अमेजन फ्लिपकार्ट मिंत्रा में जाइए, इस कार्ड से ट्रांजेक्शन करिए, पांच परसेंट का कैशबैक मिल जाएगा, मैक्सिमम आप एक हजार रुपया यहाँ पे कैशबैक ले सकते हैं। तो बहुत ही बेस्ट है। आप लोग कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको ये कार्ड कैसा लगा, अब आप इस कार्ड को लेंगे या नहीं लेंगे, आपके पास ये कार्ड है या नहीं है, जरूर कमेंट करके अपना थॉट यहाँ पे बताइएगा। तो यही था आज की वीडियो। अगर वीडियो आपको हेल्पफुल लगा प्लीज वीडियो को लाइक करेगा। इसी तरीके से इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। कोई डाउट बचता है कमेंट करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए JAI HIND, JAI BHARAT.